Hello and very good morning to all of you. आपका स्वागत है हमारे लर्निंग प्लेटफॉर्म Kunal's Inspiring पे। आ, तो जहाँ पर हम रोज़ ही बहुत कुछ अच्छा अच्छा सीखते हैं, नया नया सीखते हैं और मुझे उम्मीद है कि आप बहुत कुछ यहाँ से सीख रहे होंगे। एंड अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो यार, what are you waiting for. ठीक है, बाकी वीडियोस को शेयर किया कीजिए बाकी लोगों तक, and don't forget to like it. And तो चलिए आज की जो क्लास है हमारा, इसकी क्लास NOBEL PRIZE स्पेशल है। दरअसल क्या हो रहा है कि आजकल नोबेल प्राइजेस की अनाउंसमेंट चल रही है, तो यह पूरे साल का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हमेशा से रहा है, तो जाहिर सी बात है इस साल भी रहेगा ही, बेशक कोरोना महामारी क्यों ना चल रही हो, तो इस साल भी यह जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी के बीच और सभी की नज़रों में बना हुआ है। वहीं जो हमारी है नोबेल पुरस्कार का जो है डिपार्टमेंट है, इनके द्वारा यह अनाउंसमेंट कर दी गई है कि NOBEL PRIZE के जो मोस्टली प्राइजेस होते हैं, जैसे कि फिजिक्स का हो गया, एंड इसके अलावा यह है फिजिक्स है, मेडिसिन में है, ठीक है, और इसके अलावा केमिस्ट्री का है और शांति पुरस्कार होता है, तो इन सभी जो भी होते हैं साहित्य के क्षेत्र में है, तो इन सभी की घोषणा इस वीक कर दी जाएगी। बाकी इसके अलावा जो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जाना है उसकी घोषणा अगले हफ्ते की जाएगी। तो उस प्रकार की घोषणा वहाँ से आ चुकी है। तो सभी की अब सभी अब इंतजार में बैठे हुए हैं कि नोबेल पुरस्कार के नाम किस किस के आएंगे और किस किस को यह प्राइजेस किस किस क्षेत्र में दिए जाएंगे। लेकिन अभी क्या हुआ है, दरअसल दो छह फील्ड के नाम आ चुके हैं, एक फिजिक्स का नाम आ चुका है और एक मेडिसिन के नाम आ चुके हैं। यानी कि अब तक हमें यह पता लग गया है कि मेडिसिन में और फिजिक्स में किस किस को नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो आज की इस क्लास के अंदर हम उन्हीं दो टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास के अंदर हम NOBEL PRIZE, NOBEL PRIZE में डिस्कस करेंगे कि मेडिसिन की फील्ड में एंड भौतिकी यानी फिजिक्स में किस किस को मिला है, क्यों मिला है। कुछ ना कुछ तो खास बात होगी, क्योंकि NOBEL PRIZE का NOBEL PRIZE मिलना बहुत बड़ी बात है एंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपने आप में, तो इसीलिए अपने आप में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए क्लास को शुरू कर लेते हैं और इन टॉपिक्स के बारे में अच्छे से जानते हैं। और मैं जानता हूं कि आप भी जानना चाहते होंगे, तो इसलिए यह ज़रूरी है कि आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम मेडिसिन क्षेत्र को जानते हैं। तो मेडिसिन का जो क्षेत्र था, मेडिसिन के क्षेत्र के अंदर जो NOBEL PRIZE है वह तीन लोगों को दिया गया है। तीन में तीन का जो नाम है वह है Harvey J Alter, Charles M Rice and Michael Houghton. इन तीन लोगों को यह मेडिसिन की फील्ड वाला NOBEL PRIZE दिया गया है। हार्वे जे अल्टर और चार्ल्स एम राइस जो है यह दोनों ही अमेरिका के हैं। इसके अलावा माइकल हफ्टन ब्रिटेन से संबंध रखते हैं। तो ऐसी स्थिति में इन तीनों को दिया गया है। लेकिन ये दिया क्यों गया वास्तव में, यह यहाँ पे सोचने वाली बात है और अपने आप में यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। दरअसल इन तीनों ने क्या करा था, इन तीनों ने हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज की थी। अब यह मत सोचना कि हेपेटाइटिस सी का इलाज हो गया, यहाँ पे हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज की उन्होंने। दरअसल क्या होता था पहले पूरी दुनिया के अंदर ना, जैसे कि हम जानते हैं भाई ब्लड तो सभी को चढ़ाया जाता है। जब जब किसी व्यक्ति के शरीर में खून की कमी महसूस की जाती है, डॉक्टर्स को लगता है खून की कमी है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को ब्लड चढ़ाया जाता है। तो पहले क्या हुआ करता था, पहले डॉक्टर्स को हेपेटाइटिस जो वायरस था ना उसके बारे में अच्छी जानकारी नहीं थी। ये एक बीमारी होती है और यह एक ऐसी बीमारी होती है जिससे पूरी तरह से लीवर कैंसर होने की संभावना होती है और ऐसी स्थिति में कई बार व्यक्ति का लीवर ट्रांसप्लांट भी करना पड़ता है, व्यक्ति का लीवर काम करना बंद कर देता है।
तो यह बीमारी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा घातक है, खतरनाक है, जानलेवा बीमारी है। पहले क्या हुआ करता था, जब किसी व्यक्ति को ब्लड चढ़ाया जाता था तो इसके बारे में पता नहीं था, अंदाजा नहीं था। तो ऐसी स्थिति में क्या होता था, ब्लड चढ़ने के बाद व्यक्ति के अंदर हेपेटाइटिस सी का संक्रमण हो जाता, हो जाया करता था। हेपेटाइटिस वायरस का संक्रमण उस व्यक्ति में देखा जाता था, जिससे बहुत सारी परेशानियां देखने को मिलती थी। हेपेटाइटिस सी वायरस तो खैर काफी बाद में आया है, इससे पहले हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस बी वायरस के बारे में पता लग चुका था, लेकिन पर फिर भी हेपेटाइटिस ए और बी जो यह वायरस थे, यह काफी ज्यादा अपने आप में सक्षम नहीं थे, यानी कि बीमारियों का पता लगाने में, बीमारी का जानकारी देने में यह दोनों ही वायरस ना पूरी तरह से सक्षम नहीं थे। तो ऐसी स्थिति में फिर भी कुछ ना कुछ डॉक्टर्स को यह लग रहा था, वैज्ञानिकों को कमी महसूस हो रही थी कि कुछ और ऐसा है जो पकड़ में नहीं आ रहा है। तो ऐस इसी क्षेत्र में क्या था कि हेपेटाइटिस ए और बी के पता लगने के बावजूद हेपेटाइटिस सी वायरस को लेकर के खोज चल रही थी और यह खोज कर रहे थे Harvey J Alter, Charles M Rice and Michael Houghton. अब इन तीनों को इसके लिए उपलब्धि प्राप्त थी और इन लोगों ने पता लगाया कि हेपेटाइटिस सी वायरस क्या है, कैसा है और यह किस प्रकार से संक्रमण को फैलाता है। जब हेपेटाइटिस सी वायरस के बारे में पता लग गया तो उसके बाद से क्या होने लगा कि हर व्यक्ति का जब भी ब्लड लिया जाता है तो उस ब्लड की पूरी तरह से जांच होती है, उसमें देखा जाता है कि हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस वायरस उसमें है या नहीं है। यदि हेपेटाइटिस वायरस मौजूदगी होती है तो ऐसी स्थिति में उसको रिफाइनिंग किया जाता है और तब जाकर के दूसरे व्यक्ति में चढ़ाया जाता है। आ, लेकिन पहले क्या हुआ करता था, हेपेटाइटिस वायरस के साथ ही वह व्यक्ति, वह जो ब्लड था वह दूसरे व्यक्ति में चढ़ा दिया जाता था। ऐसी स्थिति में क्या होता था कि वह दूसरा व्यक्ति भी उसी वायरस से संक्रमित हो जाया करता था। तो कहीं ना कहीं यह एक क्रांतिकारी खोज है मेडिसिन के क्षेत्र के अंदर, तो मेडिकल की फील्ड में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ यह भी माना गया है कि सन 1970 से 1980, 1970 और 1980 के दशक के अंदर इन लोगों ने जो काम की है, उन लो, इन लोगों के काम बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और अत्यधिक सराहनीय है। अगर हेपेटाइटिस ए की बात करें तो हेपेटाइटिस ए क्या होता है? हेपेटाइटिस ए लोगों के अंदर खाने पीने की वजह से फैलता है। आ, कई लोग क्या होते हैं, बहुत सारा जो गलत प्रकार का खाना हो गया, बासी खाना हो गया, या खाने की जो गुणवत्ता होनी चाहिए, क्वालिटी होनी चाहिए, वो खाने में वास्तव में से नहीं मिलती। तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं पूरी पूरी संभावना होती है कि हेपेटाइटिस ए का संक्रमण व्यक्ति में हो जाएगा। वहीं हेपेटाइटिस बी और अगर सी की बात करें तो हेपेटाइटिस बी एंड सी यह दोनों ही ब्लड से संक्रमित होते हैं, ठीक है ना, तो रक्त से संक्रमित होते हैं, ब्लड से एक दूसरे बॉडी में ट्रांसफर होते हैं। अब ऐसी स्थिति में क्या संभव हो गया है, ऐसी स्थिति में जब से इन लोगों ने इस हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज की है तो अब क्या हो गया है कि ब्लड की जांच अच्छे से होती है, साथ ही ब्लड का जो चढ़ाना चढ़ाने का जो प्रोसेस था यह अब बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल होने लगा है। पहले कहीं ना कहीं जो परेशानी देखने को मिलती थी यह परेशानी अब देखने को नहीं मिल रही है, जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। साथ ही साथ इन लोगों के द्वारा किया गया है यह काम एक और क्षेत्र में काम कर रहा है। कौन सा क्षेत्र है? अब जब से इन लोगों ने इस वायरस की खोज कर दी है तब से ही इसकी मेडिसिन को लेकर के काम चल रहा है। मैं बता दूं अब तक इसकी मेडिसिन नहीं आई है, पर फिर भी मेडिसिन को लेकर के काम चल रहा है। तो ज़रूरी है कि पहले मैं वायरस का पता हो किस वायरस के लिए हमें एंटीडोट तैयार करना है। तो लेकिन वायरस का पता लग गया है तो वायरस को ध्यान में रखते हुए ये मेडिसिन के ऊपर काम चल रहा है और उम्मीद जताई जा रही है कि जल्द ही इससे जो मेडिसिन होगी इसकी उसकी आने की पूरी पूरी संभावनाएं है।
साथ ही साथ देखो डब्ल्यू एच ओ ने भी अपनी स्टेटमेंट दी है। डब्ल्यू एच ओ की स्टेटमेंट हम समझ लेते हैं इसके ऊपर, ठीक है ना। डब्ल्यू एच ओ ने हेपेटाइटिस सी के ऊपर जो अपनी स्टेटमेंट दी है, उस स्टेटमेंट में यह बताया है कि ऑल ओवर वर्ल्ड सात करोड़ से ज्यादा लोग हेपेटाइटिस सी वायरस से संक्रमित हैं। तो बहुत बड़ा आंकड़ा है सात करोड़ अपने आप में। तो इतनी बड़ी संख्या के अंदर इस वायरस का लोगों में मौजूद होना और एक दो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होना भी बहुत बड़ी बात है। तो डब्ल्यू एच ओ के स्टेटमेंट है कि सात करोड़ से ज़्यादा लोग इस वायरस से संक्रमित हैं। साथ ही साथ डब्ल्यू एच ओ यह भी बताता है कि हर साल चार लाख से ज़्यादा मौतें होती हैं हेपेटाइटिस सी वायरस के कारण, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अपने आप में बहुत सारी चीज़ों को बताता है, ठीक है। नाम याद रखना भी किस किस को मिला है, Harvey J Alter, Charles M Rice and Michael Houghton, ठीक है। तीनों ही व्यक्तियों को मेडिसिन के क्षेत्र में यह अवार्ड दिया गया है हेपेटाइटिस सी वायरस के लिए। साथ ही साथ जब यह NOBEL PRIZE प्राइज दिया जा रहा था तो उस समय NOBEL PRIZE कहाँ दिया जाता है यह मैं आपको बता दूं। NOBEL PRIZE दिया जाता है स्वीडन, स्वीडन का एक शहर है स्टॉकहोम, दरअसल इसकी शुरुआत भी वहीं से हुई थी और जो इसका जन्मदाता है, संस्थापक है NOBEL PRIZE के, तो यह सब स्वीडन ही है। तो स्वीडन के स्टॉकहोम जो शहर है वहाँ पर NOBEL PRIZE दिया जा रहा है, अमूमन वहीं दिए जाते हैं। तो वहाँ पर यह प्राइज दिया गया था। तो मीटिंग में जब यह प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा था तो उसके एक सदस्य थे उसके समिति के, तो उन्होंने यह बताया है कि जब इस वायरस की खोज नहीं हुई थी, यानी हेपेटाइटिस सी वायरस के बारे में पता नहीं चला था, इन लोगों ने खोज नहीं की थी, उस समय से पहले लोगों में जो ब्लड चढ़ाया जाता था ना, वह ब्लड रूसी रूले गेम की तरह चढ़ाया जाता था। यहाँ पे एक बात चल रही है रूसी रूले गेम की, यह खेल का नाम है। तो उन्होंने खेल से तुलना करी थी ब्लड चढ़ाने के प्रोसेस की। उन्होंने यह बताया कि पहले जो ब्लड चढ़ाने का प्रोसेस हुआ करता था यह रूसी रूले गेम की तरह हुआ करता था। अब रूसी रूले गेम क्या होती है यह है यहाँ समझने वाली बात है, और इस गेम से आप सभी परिचित हैं। आपने अमूमन एक गेम देखा होगा, यह गेम बहुत सारी मूवीज में होता है, आ, लक फिल्म में भी बहुत बार देखने, देखने को मिला था। अगर आपने लक मूवी देखी है तो आपने यह गेम उस मूवी में भी देखा होगा। इसके अलावा बहुत सारे सीरियल्स वगैरह और बहुत सारी जगह देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, जो व्यक्ति होता है वह क्या करेगा, उसके पास एक रिवॉल्वर होती है और उस रिवॉल्वर के अंदर वह एक ही बुलेट डालता है और एक बुलेट डालने के बाद वो उसको घुमा देता है, ठीक है। जाहिर सी बात है, वैसे तो मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है रिवॉल्वर्स के बारे में, छः या आठ में आ, होते हैं स्लॉट्स बुलेट लगाने के लिए। उसके बाद उसको मूव कर देता है, मूव करके उसको बंद कर देता है, ठीक है। या तो उस स्थिति में वह दूसरे के सर पे या फिर वह अपने सर पे उसको रिवॉल्वर को लगाता है और उसके बाद उसको चलाता है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि बाकी सब जो स्लॉट्स हैं वह खाली होते हैं, एक स्लॉट में बुलेट होता है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि या तो वह उम्मीद करता है कि जिस एरिया से वो बुलेट चला रहा है, यानी कि जो वो प्रेस करने वाला है, तो वहाँ पर या तो बुलेट नहीं है या बुलेट है। तो इस प्रकार की एक उम्मीद रखी जाती है उस जगह से। तो जो वहाँ के समिति के व्यक्ति थे उन्होंने इस बुलेट चलाने के प्रोसेस को, जब तक हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज नहीं हुई थी, रूसी रूले गेम से इसका कंपैरिजन किया था। मुझे उम्मीद है कि आप रूसी रूले गेम तो अच्छे समझ गए होंगे, आपने बहुत बार देख भी लिया होगा, ठीक है। तो अब सबसे अच्छी बात देखने वाली यह है कि इस जो NOBEL PRIZE होता है इसके अंदर क्या दिया जाता है, तो NOBEL PRIZE के अंदर सभी को स्वर्ण पदक दिए जाते हैं, गोल्ड मेडल दिए जाते हैं। साथ ही साथ एक फील्ड के लिए, यानी कि सिर्फ प्रॉपर फील्ड के लिए, जैसे कि यह फील्ड है मेडिसिन की, यह भौतिकी की फील्ड है फिजिक्स की, तो इस हर एक फील्ड के लिए क्या किया जाता है, एक करोड़ स्वीडिश क्रोनोर, जो स्वीडिश की अपनी खुद की मुद्रा है, करेंसी है, वह दी जाती है। वह क्या है, क्रोनोर है। तो NOBEL PRIZE की स्थिति में एक करोड़ स्वीडिश क्रोनर हर साल दिए जाते हैं, मतलब एक फील्ड के लिए दिए जा रहे हैं। तो अब इसकी वैल्यू दरअसल क्या है, इसकी वैल्यू समझ लेते हैं। तो इसकी वैल्यू एक करोड़ अठारह हजार अमेरिकी डॉलर से भी ज़्यादा है, ठीक है। तो एक करोड़ स्वीडिश क्रोनर दिए जाते हैं। इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत शुरुआत 124 साल पहले की गई थी, यानी कि NOBEL PRIZE देने की जो शुरुआत थी यह 124 साल पहले की गई थी। और इसकी शुरुआत स्वीडन के वैज्ञानिक थे एक अल्फ्रेड नोबेल, उन्होंने की थी। आ, जब हम इसका जो गोल्ड मेडल होता है उसके ऊपर उनका नाम भी लिखा हुआ होता है, उनकी आकृति भी बनी हुई होती है। वैसे मुख्य रूप से बताया जाता है कि इसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से ही हुई थी। अगली बात कर लेते हैं दूसरी, अब हम पूरी बात कर चुके हैं मेडिसिन की फील्ड को लेकर के, दूसरी बात कर लेते हैं हम फिजिक्स की फील्ड को लेकर के। तो फिजिक्स की फील्ड में भी यह NOBEL PRIZE दिए गए हैं, यानी कि कल इनकी घोषणा कर दी गई है। और इस फील्ड में यह जो मिला है NOBEL PRIZE, यह तीन लोगों को मिला है। यह तीन लोग कौन है? Roger Penrose, Reinhard Genzel and Andrea Ghez. यह एक फीमेल है, ठीक है। तो इन तीनों लोगों को दिया गया, रोजर पेनरोसे, रिनहार्ड गेजेल और एंड्रिया घेज। अब क्यों दिया गया यह समझते हैं। इसमें देखो ये जो ऊपर वाले पेनरोसे साहब है ना, यह अपने आप में इन दोनों नीचे वाले दोनों से बहुत ज्यादा अलग है। क्यों अलग है? क्योंकि रोजर पेनरोसे साहब ने ब्लैक होल की खोज की थी। अगर आप रेगुलर न्यूज़ रीडर हैं, आप काफी टाइम से फील्ड में बने हुए हैं कॉम्पिटिशन एग्जामिनेशंस की, तो ऐसी स्थिति में आप ब्लैक होल से अच्छे से परिचित होंगे। लास्ट ईयर के स्टार्टिंग में यह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक था और अपने आप में एक क्रांतिकारी खोज मानी गई थी जिस समय ब्लैक होल के बारे में पता लगाया गया था। तो ब्लैक होल की खोज का जो श्रेय आता है उसको गया था रोजर पेनरोसे को गया था, इन्होंने इसकी खोज की थी। तो इसकी खोज करने की वजह से ही इन्हें फिजिक्स के क्षेत्र में यह NOBEL PRIZE दिया जा रहा है। साथ ही साथ दूसरा जो है वह है Reinhard Genzel and Andrea Ghez. इन लोगों को क्यों दिया गया? इन लोगों ने क्या करा है, हमारी जो आकाशगंगा है, हमारी आकाशगंगा के केंद्र में इन्होंने क्या करा है, सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट्स की खोज की है। तो सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट्स की खोज करने की वजह से ही इन लोगों को NOBEL PRIZE दिया जाने वाला है। इस वाली श्रेणी के अंदर खास बात यह है कि यह जो NOBEL PRIZE है इसकी जो प्राइज मनी होगी, यह प्राइज मनी इन दोनों को ही 50-50% के डिवीजन में दी जाएगी। यानी कि 50% का जो मनी प्राइज होगा यह अकेले पोनरेस, पोन पेनरोसे साहब को दिया जाने वाला है। इसके अलावा बाकी यह दोनों है, इन दोनों को इसकी 25-25% की प्राइज मनी मिलने वाली है। तो इन लोगों ने इस प्रकार जो सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट्स की खोज की हमारे आकाशगंगा में, इसलिए इनको यह प्राइज दिया जाने वाला है। यहाँ पे एक वाली बात यह है कि यह होता क्या है, सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं। देखो ब्लैक होल की बात हम कर रहे हैं तो उस प्रकार यदि ब्लैक होल, तारांकित अवशेष, श्वेत वामन तार और न्यूट्रॉन तारे जो होते हैं, इस प्रकार की जो भी चीज़ें होती हैं हमारी आकाशगंगा के अंदर, इनकी किसी तरह से खोज की जाएगी तो इसको आकाशगंगा का सुपरमैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट कहा जाएगा। तो इसकी इन्होंने खोज की थी, तो इसलिए इनको यह दिया जा रहा है। साथ ही यहाँ देखने वाली बात यह है कि जो एंड्रिया गेज हैं, एंड्रिया गेज फोर्थ फीमेल है जिन्हें फिजिक्स के क्षेत्र में NOBEL PRIZE मिल रहा है। तो एंड्रिया गेज भी अपने, वैसे सभी सभी के नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है, पेपर्स में आ सकते हैं, हमारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, लेकिन फिर भी एंड्रिया गेज का नाम अपने आप में खास है क्योंकि यह चौथी ऐसी महिला है जिन्हें फिजिक्स के फील्ड के अंदर यह अवार्ड दिया जा रहा है, यानी NOBEL PRIZE उनको मिल रहा है। ठीक है, तो इसको कहाँ दिया जाता है यह मैं बता चुका हूँ कि भाई स्वीडन के स्टॉकहोम शहर के अंदर यह मिलता है। और साथ ही ध्यान रखना है कितनी फील्ड्स में मिलता है, तो मुख्य रूप से इसकी छह फील्ड होती हैं। एक पहली फील्ड भौतिक, दूसरी रसायन, तीसरी चिकित्सा, चौथी शांति, पांचवी साहित्य और छठी अर्थशास्त्र। इन फील्ड्स के अंदर यह अवार्ड दिया जाता है। शांति पुरस्कार अपने आप में इस साल बहुत ज्यादा खास बना हुआ है। नोबेल शांति पुरस्कार बहुत ज्यादा खास अपने आप में है, लगातार कई समय से चर्चा में बना हुआ है। चर्चा में क्यों बना हुआ है यह समझने वाली बात है और हम अपनी क्लास में डिस्कस भी कर चुके हैं। अगर आपको याद है बहुत अच्छी बात है, आ, इससे पता लगता है कि आप लगातार न्यूज़ के टच में बने हुए हैं, आपको नॉलेज है। अगर नहीं पता तो ऐसी स्थिति में भी कोई परेशानी वाली बात नहीं है, मैं बता देता हूँ। दरअसल शांति पुरस्कार इस साल बहुत चर्चा में इसलिए बना हुआ है क्योंकि लगातार अमेरिका की जो संसद है, अमेरिकी संसद की तरफ से यह डिमांड की जा रही है कि इस साल जो नोबेल शांति पुरस्कार है वह अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को दिया जाए। अब क्यों दिया जाए यह भी समझने वाली बात है, क्योंकि उन्होंने क्या किया था, यूएई और इजराइल के बीच में ना आपसी संघर्ष चल रहा था, तो उस संघर्ष में उन्होंने मध्यस्थता की भूमिका निभाई थी और दोनों देशों के बीच में शांति स्थापित की थी। तो जब दोनों देशों को शांति किया, शांति स्थापित की, लड़ाई नहीं होने दी, तो ऐसी स्थिति में अमेरिका की तरफ से यह लगातार डिमांड हो रही है कि NOBEL PEACE PRIZE किसको मिलना चाहिए, अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को। बाकी अब तक नाम सामने नहीं आया है, देखते हैं नाम जब सामने आएगा तो ऐसी स्थिति में किसको नाम दिया जाएगा। वर्तमान में अगर डोनाल्ड ट्रंप की बात करें तो वह कोरोना संक्रमित है, तो जब नाम आएगा तब इस पर हम चर्चा करेंगे। बाकी आज की क्लास में हमने मेडिसिन एंड फिजिक्स के फील्ड में हमने यह समझा है कि NOBEL PRIZE किस किस को मिला है, एंड मुझे उम्मीद है कि आपको यह नाम और इससे जुड़े हुए सभी जो प्रावधान है यह बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। बाकी बाकी जैसे जैसे नाम आते आएंगे हम अपनी क्लास में डिस्कस करेंगे, और बाकी हमारी बाकी वीडियोस देखने के लिए चैनल पर बने रहें। ऐसी वीडियोस तो खैर लगातार आती रहती हैं, जिससे कि आप लोगों की नॉलेज बनते रहे, आप नई नई चीज़ें जानते रहें। And thank you so much for watching this video.